बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम करने जा रहे हैं 9th class tarjuma-tul-quran की अगली सूरत जो है हमारे पास सूरत नंबर 14 सूरह फातिर। और इससे पहले हम लोगों ने तमाम 13 सूरतों को अच्छे तरीके से मुकम्मल कर लिया है। और अगर किसी को उन 13 सूरतों को एक दफ़ा देखना है तो मेरी प्लेलिस्ट का लिंक जो है वो नीचे दिया गया है, आप लोग उस पर क्लिक करके तमाम पिछली 13 सूरतों को दोबारा देख सकते हो। आज हम करने जा रहे हैं 14 सूरत सूरह फातिर और बहुत जल्द हम लोग इंशाअल्लाह ताला अपनी 9th class tarjuma-tul-quran का सिलेबस जो है वो कंप्लीट करने वाले हैं। और आज का लेक्चर है हमारे पास सूरह फातिर पे, उसी पैटर्न पे हम लोग अपना कंटिन्यू करेंगे, देखेंगे, रीड आउट करेंगे क्या चीज़ हमारे पास शॉर्ट पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट आता है और क्या चीज़ हमारे पास MCQs के लिए इंपॉर्टेंट आती है। और फिर हम लोग हेडिंग के साथ जो है वो मैं आप लोगों को बताती जाऊँगी किस तरह से आप लोगों ने मुफस्सिल मजमून लिखना है। तो पेज नंबर है आपके पास 162 और सूरत नंबर 14 सूरह फातिर, और इसका स्टार्ट आउट करते हैं। सबसे पहले हमारे पास दिया गया है सूरह फातिर मक्की सूरत है, इसको मार्क कर लीजिए, ये आपके पास एक इंपॉर्टेंट MCQ है। इसमें 45 यानी कि 45 आयात हैं। दोनों पॉइंट्स हमारे पास MCQs के लिए इंपॉर्टेंट है। तारुफ, तारुफ में क्या कहते हैं, इस सूरत का नाम फातिर पहली आयत से लिया गया है जिसका मायनी है पैदा करने वाला। इसे मार्क कर लीजिए, आपसे पूछा जा सकता है कि फातिर का, फातिर का मायनी क्या है, पैदा करने वाला। इसी लफ्ज़ की वजह से इस सूरत का नाम सूरह फातिर रखा गया है। और आपसे ये भी पूछा जा सकता है सूरह फातिर का नाम किस आयत से जो है वो लिया गया है, पहली आयत से लिया गया है और इसके मीनिंग क्या है, पैदा करने वाला है। तो यहाँ के पास शॉर्ट और MCQs दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। इसी सूरत का दूसरा नाम सूरह मलाइका भी है क्योंकि इसकी पहली आयत में फरिश्तों का जिक्र भी आया है। तो मलाइका का मतलब होता है फरिश्ते, और इस सूरत का नाम हमारे पास दूसरा नाम जो है वो सूरह मलाइका है। ये भी हमारे पास MCQs इंपॉर्टेंट है और आपके पास ये हमारे पास आगे एक्सरसाइज का शॉर्ट आंसर भी है। और इसको आपसे MCQ इस तरह से पूछा जा सकता है कि सूरह फातिर का दूसरा नाम क्या है, सूरह मलाइका। और आपसे इस तरह से पूछा जा सकता है कि सूरह मलाइका किस सूरत का दूसरा नाम है, सूरह फातिर। सूरह फातिर का खुलासा मुशरिकीन को तौहीद और आखिरत पर ईमान लाने की दावत देना है। नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास मज़ामीन। सूरह फातिर में कसरत के साथ अल्लाह ताला की कुदरतों को बयान किया गया है। ये आपके पास MCQs के लिए इंपॉर्टेंट आपसे पूछा जा सकता है कि अल्लाह ताला की कुदरतों को कसरत से किस सूरत में बयान किया गया है, सूरह फातिर में। ज़िंदगी के धोखे और शैतान की दुश्मनी से खबरदार किया गया है। शिर्क की हलाकत खेजी और झूठे मबूदों की बेबसी का भी जिक्र किया गया है। ये भी आपके पास पूरी लाइन जो है वो इंपॉर्टेंट है MCQs और शॉर्ट आंसर के लिए। इस तरह से आपसे पूछा जा सकता है कि किस सूरत में अल्लाह ताला ने ज़िंदगी के धोखे और शैतान की दुश्मनी से खबरदार हम लोगों को किया है, सूरह फातिर में। फिर आपसे ये इस तरह से पूछा जा सकता है कि सूरह फातिर में अल्लाह ताला ने किसकी दुश्मनी से हमें खबरदार किया है, शैतान की। शिर्क की हलाकत खीजी और झूठे मबूदों की बेबसी का जिक्र किस सूरत में आया है, सूरह फातिर में। पहाड़ों और जानवरों के मुख्तलिफ रंगों की हिकमत में गौर व फिक्र की दावत दी गई है और वाज़ेह किया गया है कि अल्लाह ताला का हकीकी डर उन्हें हासिल होता है जो इल्म और आगाही रखते हैं।
तो ये भी आपके पास MCQ आ जा सकता है कि अल्लाह ताला का हकीकी डर किन लोगों को हासिल होता है जो इल्म और आगाही रखते हैं, जो कि अहले ईमान होते हैं और जो कि इल्म और आगाही किन के पास होती है, उलमा इकराम के पास मोस्टली, तो उनसे जो है वो रेफरेंस आएगा। ये सूरह फातिर में मौजूद अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियों पर गौर करने से दर्ज ज़ैल बातें वाज़ेह होती हैं। इसे मार्क कर लीजिए, आपके पास एक्स्ट्रा शॉर्ट आंसर बन सकता है कि सूरह फातिर में मौजूद अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियों पर गौर करने से हमें कौन सी बातें वाज़ेह होती हैं। तो उसमें हम लोग थ्री पॉइंट्स लिखेंगे जो हम पढ़ने जा रहे हैं। जिस रब ने ये कायनात बनाई है उससे इसका निज़ाम चलाने के लिए किसी मददगार की ज़रूरत नहीं है। ये कायनात बगैर मकसद के पैदा नहीं की गई। जो ज़ात इस कायनात को वजूद में लाई है उसके लिए इसे ख़त्म करना कुछ मुश्किल नहीं और उसे ख़त्म करके नए सिरे से आखिरत का आलम पैदा करना भी मुश्किल नहीं है। इस सूरत में कुरान मजीद की अज़मत और सदाकत का जिक्र फरमाते हुए इसकी खिदमत करने वालों को बशारत दी गई है। सूरत के आखिर में मुशरिक और अल्लाह ताला के नाफरमान कौमों का इबरतनाक अंजाम, अल्लाह ताला की नाफरमान कौमों का इबरतनाक अंजाम बयान किया गया है। लास्ट पर आ जाते हैं हमारे पास इल्मी और अमली नुकात। सूरह फातिर का मुताला करने से जो इल्मी और अमली नुकात सामने आते हैं उनमें से कुछ ये हैं, और आपको पता है कि इल्मी और अमली नुकात हमारे पास बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। ये हमारे पास बहुत ज़्यादा MCQ's और शॉर्ट आंसर्स लेके आता है। अल्लाह ताला जब किसी का कुछ अता फरमाए तो कोई उसे रोकने वाला नहीं, और जब अल्लाह ताला किसी से कुछ रोक लेता है तो कोई उसे दे नहीं सकता। अल्लाह ताला हमारा राज़िक है, हमें इसके एहसानात को हमेशा याद रखना चाहिए। आखिरत का वादा सच्चा है, हमें हर वक्त चौकन्ना रहना चाहिए कि कहीं दुनिया की ज़िंदगी में हमें धोखे में ना डाल दे। हमें हमेशा इस बात को याद रखना चाहिए कि शैतान हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है। इसे मार्क कर लीजिए, आपसे पूछा जा सकता है कि इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन कौन है? शैतान, जो हमें जहन्नुम में ले जाना चाहता है। अल्लाह ताला कलमा तौहीद को अख्तियार करने और नेक अमाल करने वालों को इज़्ज़त अता फरमाता है, जबकि शिर्क करने और साजिशें करने वालों पर अल्लाह ताला का अज़ाब नाजिल होता है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि अल्लाह ताला किन को इज़्ज़त अता फरमाता है और किन पर अल्लाह ताला का अज़ाब नाजिल होगा। आपने क्या लिखना है कि अल्लाह ताला कलमा तौहीद यानी कि अल्लाह को एक मानने वाले, अल्लाह ताला कलमा तौहीद को अख्तियार करने वाले और नेक अमाल करने वालों को इज़्ज़त अता फरमाता है, जबकि शिर्क करने और साजिश करने वाले लोगों पर अल्लाह ताला अज़ाब नाजिल फरमाता है। तमाम इंसान अल्लाह ताला के मोहताज हैं और वो किसी का मोहताज नहीं। और ये भी आपके पास MCQ इस तरह से पूछा जा सकता है कि हम तमाम इंसान किसके मोहताज हैं? अल्लाह ताला के। क़यामत के दिन कोई किसी का बोझ नहीं उठा सकेगा, हर एक को अपने गुनाहों का बोझ खुद उठाना होगा। कुरान मजीद की तिलावत करना, नमाज कायम करना और अल्लाह ताला की राह में खर्च करना एक ऐसी तिजारत है जिसमें किसी नुकसान का अंदेशा नहीं है। अल्लाह ताला गुनाहों पर फ़ौरन सज़ा नहीं देता बल्कि मोहलत अता फरमाता है ताकि इंसान बुरे अमाल से तौबा कर ले। तो यह भी आपसे पूछा जा सकता है कि अल्लाह ताला इंसान को गुनाह करने पर क्या अता फरमाता है? मोहलत अता फरमाता है और फ़ौरन सज़ा नहीं देता ताकि वो अपने इस बुरे अमल पे या अपना बुरा गुनाह जो उसने किया उस पर वो तौबा कर ले और अल्लाह ताला माफ़ कर दे। और अल्लाह ताला वैसे ही रहमान और रहीम और बहुत ज़्यादा अफ़ू दरगुज़र करने वाले हैं। तो ये थी हमारे पास रीडिंग जो कि हम लोगों ने देखी आज सूरह फातिर की, और इसको हम लोगों ने कंप्लीट किया कि हमारे पास क्या चीज़ इंपॉर्टेंट आती है फोर्थ MCQs point of view और शॉर्ट पॉइंट ऑफ व्यू। आगे चलते हैं एक्सरसाइज की तरफ, और एक्सरसाइज से पहले हमारे पास आ जाती है बामा हमरा आयात, और इस सूरत में भी आप लोगों ने कोई आयत जो है उसका tarjuma तैयार नहीं करना, किसी भी आयत का tarjuma आपसे इसमें से नहीं पूछा जाएगा। सिर्फ हमने MCQs के लिए क्या याद रखना है कि 45 जो है वो इसमें आयात हैं, 5 इसमें रुकू हैं, और आपके पास ये सूरह फातिर जो है वो मक्की सूरत है। इसके अलावा कुछ नहीं करना। अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए अगर tarjuma रीड करना चाहो तो आप लोग ज़रूर कर सकते हो, और बहुत अच्छा बोनस पॉइंट आएगा कि अगर आप लोग ये रीड आउट कर लेते हो। आ जाती है हमारे पास एक्सरसाइज, पेज नंबर है हमारे पास 170, और सबसे पहला पार्ट है हमारे पास दूसरे जवाब की निशानदेही, और सबसे फर्स्ट MCQ है सूरह फातिर का दूसरा नाम है सूरह मलाइका। नंबर 2, फातिर का मायनी है पैदा करने वाला। नंबर 3, कुरान मजीद में पहाड़ों और जानवरों का जिक्र करके दावत दी गई है अल्लाह ताला की हिकमत पर गौर व फिक्र की। नंबर 4, सूरह फातिर के मुताबिक अल्लाह ताला का हकीकी डर हासिल होता है अहले ईमान। अच्छा, अब ये एक ऐसा MCQ है जिसमें हमारे पास दो ऑप्शन जो है वो राइट होते हैं। उन्होंने पीछे बताया हुआ है इल्म और आगाही करने वालों को, तो उस हिसाब से अहले ईमान के पास भी इल्म और आगाही होती है और उलमा कराम के पास जो है वो भी इल्म और आगाही होती है। तो हमारे पास दोनों आंसर्स राइट आते हैं इसमें। लास्ट आ जाता है क़यामत के दिन इंसान के गुनाहों का बोझ उठाएंगे वो खुद। इंसान के गुनाहों का बोझ कोई और इंसान नहीं उठाएगा बल्कि वो खुद उठाएगा। नंबर 2 आ जाता है हमारे पास मुख्तसर जवाब दीजिए। सबसे पहला सवाल है सूरह फातिर को ये नाम क्यों दिया गया है, सूरह फातिर का ये नाम क्यों रखा गया है, और आपके पास इसका आंसर आ जाता है पेज नंबर 162। हेडिंग है आपके पास तारुफ की, उसमें आपके पास फर्स्ट पैराग्राफ जो है वो आपके पास फर्स्ट शॉर्ट है। इस सूरत का नाम फातिर पहली आयत से लिया गया है जिसका मायने पैदा करने वाला है, इसी लफ्ज़ की वजह से इस सूरत का नाम सूरह फातिर रखा गया है। नंबर 2, सूरह फातिर का खुलासा लिखिए। आंसर पेज नंबर 162, हेडिंग है आपके पास तारुफ, और लास्ट लाइन है कि सूरह फातिर का खुलासा मुशरिकीन को तौहीद और आखिरत पर ईमान लाने की दावत देना है। नंबर 3, सूरह फातिर के इल्मी और अमली नुकात में से दो तहरीर कीजिए। कोई से भी दो पॉइंट आप थ्री करेंगे। मैंने फर्स्ट टू मार्क किए हैं, आप लोग कोई से भी लिख सकते हो जो आप लोगों को बहुत अच्छी तरह से आते हैं। अल्लाह ताला जब किसी को कुछ अता फरमाए तो उसे रोकने वाला नहीं, और अल्लाह ताला जब किसी से कुछ रोक लेता है तो कोई इसे दे नहीं सकता। अल्लाह ताला हमारा राज़िक है, हमें इसके एहसानात को हमेशा याद रखना चाहिए। ये दो पॉइंट्स मैंने मार्क किए हैं थर्ड शॉर्ट आंसर के लिए। फोर शॉर्ट है जो कि हमारे पास लास्ट शॉर्ट आंसर है। सूरह फातिर का दूसरा नाम क्या है और उसकी वजह क्या है, उसका आंसर है आपके पास पेज नंबर 162। हेडिंग है तारुफ की, सेकंड लाइन फर्स्ट शॉर्ट के बिल्कुल नीचे। इसी सूरत का दूसरा नाम सूरह मलाइका भी है क्योंकि इसकी पहली आयत में फरिश्तों का जिक्र भी आया है। तो सूरह मलाइका का नाम उसको इसलिए दिया गया है क्योंकि सूरह फातिर की पहली आयत में फरिश्तों का जिक्र है। तो अगर हम पहली आयत यहाँ से देखें तो ये है हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह फ़ातिर समावात, तो यहाँ से सूरह फ़ातिर का जो नाम है वो आया है और उसके तर्जुमे में फरिश्तों का जिक्र किया गया। ये देखिए, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए जो आसमान और ज़मीनों का पैदा करने वाला है, जो फरिश्तों को पैगाम रसा बनाने वाला है, जो दो दो और तीन तीन और चार चार पड़ों वाले हैं और वो अपनी मखलूक़ात में जो चाहता है इज़ाफ़ा फरमाता है। बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ पर बड़ी कुदरत रखता है। तो यहाँ पे फर्स्ट आयत में हम लोगों ने देखा किस तरह फरिश्तों का जिक्र किया गया है और इसी वजह से सूरह मलाइका इसको नाम दिया गया है। अब आ जाते हैं हमारे पास लास्ट पार्ट पे। तफसीली जवाब है आपके पास सूरह फ़ातिर पर एक मुफस्सिल मजमून तहरीर कीजिए और इस सूरत का मुफस्सिल मजमून भी हेडिंग के साथ मैंने राइट अप किया है और आप लोगों को अच्छी तरह से समझा भी देती हूँ ताकि आप लोगों को लिखने में आसानी हो। सबसे पहले आप लोग हेडिंग देंगे सूरह फ़ातिर की और सबसे उसके बाद सब हेडिंग आ जाएगी आपके पास तारुफ़ की। अब तारुफ़ में आप क्या लिखोगे? सूरह फ़ातिर मक्की सूरत है, इसमें पैंतालीस यानी कि फोर्टी फाइव आयात है। इस सूरत का नाम फ़ातिर, नाम फ़ातिर पहली आयत से लिया गया जिसका मायने पैदा करने वाला, इसी लफ्ज़ की वजह से इस सूरत का नाम सूरह फ़ातिर रखा गया है। फिर आपने हेडिंग देनी है दूसरा नाम, ठीक है। तारुफ मेन हेडिंग थी आपकी, सॉरी पहले मैंने सब हेडिंग का नाम दे दिया था। तारुफ मेन हेडिंग, जिसमें आपने ऊपर से सबसे पहले लिखा कि मक्की सूरत है, पैंतालीस आयात हैं और फ़ातिर जो है पहली आयत से नाम लिया गया है जिसके मायने है पैदा करने वाला, इसी लफ्ज़ की वजह से इस सूरत का नाम सूरह फ़ातिर रखा गया है। और तारुफ में ही आपने सब हेडिंग देनी है मायनी व मफहूम की, ठीक हो गया। तारुफ में पहले आप लोगों ने लिखा ये ऊपर वाली दो लाइंस और आपने लिखा कि सूरत का नाम पहली आयत से लिया गया है। फिर आपने मायनी और मफहूम की हेडिंग दी जिसमें आपने लिखा कि फ़ातिर का मायनी पैदा करने वाला है और इसी वजह से इसका नाम सूरह फ़ातिर भी रखा गया। फिर आपने हेडिंग देनी है दूसरा नाम। इस सूरत का दूसरा नाम सूरह मलाइका भी है क्योंकि इसकी पहली आयत में फरिश्तों का जिक्र भी आया है। फिर आपके पास हेडिंग आ जाती है खुलासा। सूरह फ़ातिर का खुलासा क्या है हमारे पास? मुशरिकीन को तौहीद और आखिरत पर ईमान लाने की दावत देना। फिर आपने हेडिंग देनी है मज़ामीन। मज़ामीन में सबसे पहले आपकी सब हेडिंग आ जाएगी अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियों पर गौर। अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियों पर गौर, और ये भी आप लिख सकते हो, भी लिख सकते हो आप। तो आपने इसमें क्या लिखा? सूरह फ़ातिर में कसरत के साथ अल्लाह ताला की कुदरतों को बयान किया गया है, ज़िंदगी के धोखे और शैतान की दुश्मनी से खबरदार किया गया है। तो यहाँ पे आप लोगों ने इस हेडिंग में आप लोगों ने यहाँ से स्टार्ट करना है, मैंने मार्क किया है जो स्क्वेयर ब्रैकेट से, और एंड आपका यहाँ पे होगा पैदा करना भी मुश्किल नहीं, पैदा करना भी मुश्किल नहीं। फिर आपने हेडिंग देनी है कुरान मजीद की अज़मत और सदाकत। इसमें आप लोगों ने इस सूरत में कुरान मजीद की अज़मत और सदाकत का जिक्र फरमाते हुए इसकी खिदमत करने वालों को बशारत दी गई है, ये यहाँ तक लिखना है। और फिर आप हेडिंग दोगे इबरतनाक अंजाम, जिसमें आप लोगों ने यहाँ से लेके यहाँ तक सारा लिखना है। फिर लास्ट हेडिंग आ जाती है इल्मी और अमली नुकात, जिसमें आप लोगों ने तमाम इल्मी और अमली नुकात लिखने हैं। और अगर कोई ऐसा बच्चा जिसके अंदर इतनी कैपेबिलिटी है कि वो अपनी हर नुकात के अंदर भी हेडिंग क्रिएट कर सकता है तो बहुत अच्छी बात है, वो ज़रूर कर ले और उसका एक तो आंसर भी बहुत अच्छा हो जाएगा, मॉडिफाइड हो जाएगा और थोड़ा सा यूनिक हो जाएगा बाकी सबकी निस्बत से। तो अगर यहाँ पे आप लोग हेडिंग क्रिएट कर सकते हो तो ये आपकी अपनी क्रिएटिविटी है, आप लोग यहाँ पे ज़रूर क्रिएट कीजिए।
और अगर किसी को हेडिंग क्रिएट करने में कोई डिफ़िकल्टी आती है तो वो मुझसे ज़रूर पूछ सकता है, लेकिन ये आप लोगों का टास्क है। अगर आप लोग अपने आंसर को मज़ीद मॉडिफाई करना चाहते हो कि आप लोगों का ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स गेनिंग और यूनिक आंसर हो, तो आप लोग इसके भी पॉइंट्स बना सकते हो, हेडिंग बना सकते हो, ताकि आपको ज़्यादा मार्क्स मिल सके। तो ये हम लोगों के पास है सूरह फातिर का मुफस्सिल मजमून। एक दफ़ा रिवाइज करते हैं, रिव्यू कर लेते हैं ताकि आप लोगों की हेडिंग्स क्लियर हो जाए। सबसे पहले आपने हेडिंग दी सूरह फातिर, उसके बाद आपने हेडिंग देनी तारुफ। तारुफ में आप लोगों ने यहाँ से यहाँ तक आप लोगों ने तारुफ में लिखा और यहाँ से फिर आपने हेडिंग देनी है आपने मायनी और मफहूम, जिसमें आप लोगों ने यहाँ से यहाँ तक सारा मायनी और मफहूम एक्सप्लेन करना है। फिर आप हेडिंग दोगे दूसरा नाम कि सूरह मलाइका इसका दूसरा नाम है, यहाँ तक इसका आ जाएगा और खुलासे की हेडिंग आ जाएगी। फिर आपके पास हेडिंग आ जाती है मज़ामीन, जिसमें आप लोगों ने सबसे पहले हेडिंग देनी है अल्लाह ताला की कुदरत की निशानी पर गौर, और इसमें आप लोगों को मैंने जो एक्स्ट्रा शॉर्ट आंसर मार्क करवाया था वो भी इसमें सारा इंक्लूड होगा, जिसमें अल्लाह ताला की निशानी पर गौर करने से हमें जो बातें वाज़ेह होती हैं वो उन्होंने एक्सप्लेन की हुई है। फिर आपने हेडिंग देनी है कुरान मजीद की अज़मत और सदाकत, और फिर आपके पास हेडिंग आ जाती है इबरतनाक अंजाम, और लास्ट पे आ जाती है इल्मी और अमली नुकात। और आप लोगों को जो मैंने एक टास्क दिया है कि आप लोग खुद अपने इन पॉइंट्स के, बल्कि सिर्फ इस सूरत की नहीं बाकी पिछली सूरतों के भी आप लोग बना सकते हो, ताकि आपका आंसर ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा, यूनिक और मॉडिफाइड हो और आपको मार्क्स गेन करवाए। तो ये आप लोगों का टास्क है, आप लोग ज़रूर क्रिएट कीजिए, और अगर आप क्रिएट करना चाहते हो नहीं तो आप लोग सिंपल बुलेट पॉइंट्स में भी इसी तरह आंसर राइट कर सकते हो। कोई डिडक्शन नहीं होगी, कोई कोई कंपल्शन नहीं है, सिर्फ आपके पास एक प्लस पॉइंट और गेन मार्क्स करने के लिए एक आप लोगों को टिप दे रही हूँ कि आप लोग इसके भी अगर पॉइंट्स बना लें तो हेडिंग की फॉर्म में तो आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स गेन करने की तरफ लेके जाएगा। स्टूडेंट्स, ये था हमारे पास आज का लेक्चर जिसमें हम लोगों ने डिस्कस किया सूरह फातिर को, जो कि हमारे पास सूरह नंबर फोर्टीन थी, और बहुत जल्द इंशाअल्लाह ताला हम लोग अपना इसका सिलेबस भी कंप्लीट कर लेंगे और रिवीजन को स्टार्ट कर देंगे। और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को आज का लेक्चर समझ आया होगा। इनकेस अगर कोई क्वेश्चन है, क्वेरी है, कोई कन्फ्यूजन या कोई ऐसा पॉइंट जो कहीं से समझ नहीं आ रहा तो आप लोग मेरे से पूछ सकते हो ओपनली, कोई कंफ्यूजन नहीं होगी इंशाअल्लाह ताला। और लास्ट में मेरी आपसे सिर्फ एक रिक्वेस्ट है कि काइंडली प्लीज़ चैनल को subscribe कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए ताकि जो वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स का टारगेट है वो जल्द से जल्द मुकम्मल किया जा सके। Thank you.